नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। प्राचीन भारत के इतिहास में पढ़ा रहा हूँ, मेरा नाम है Ravi Yadav. हड़प्पा सभ्यता आपने पढ़ लिया, वैदिक सभ्यता में पहला लेक्चर जो था ऋग वैदिक काल, ये आपने पढ़ लिया, जिसका टाइम पीरियड 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक था, वो आपने पढ़ लिया। अब हम आज बात करने वाले हैं 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व का जो टाइम पीरियड है, जिसे उत्तर वैदिक काल कहा जा रहा है। वैदिक सभ्यता को दो भागों में क्यों बांटा गया? क्योंकि जो ऋग वैदिक काल है या पूर्व वैदिक काल, यहाँ पर जो व्यवस्था थी बहुत ही दुरुस्त थी, बहुत अच्छी थी, लेकिन व्यवस्था कुछ बिगड़ गई उत्तर वैदिक काल आते आते, इसलिए दो भागों में बांट दिया गया है। उत्तर वैदिक काल आप पढ़ेंगे आज। देखिए, वैदिक सभ्यता आपने, सॉरी, ऋग वैदिक काल अगर आपने पढ़ लिया तो उत्तर वैदिक काल याद करना बहुत आसान आपके लिए हो जाएगा। ऋग वैदिक काल में केवल एक वेद की रचना हुई थी और इस उत्तर वैदिक काल में आते आते तीन और वेदों की रचना हो गई, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। इस काल में जो आर्य लोग थे उन्होंने कुछ और क्षेत्रों को विजिट किया भारत के, बिहार तक चले गए, उत्तर प्रदेश बिहार तक वो चले गए, नीचे गुजरात महाराष्ट्र तक इलाके में वो चले गए थे। तो ये पूरा क्षेत्र विस्तृत हो गया। इससे पहले आपको मैंने बताया कि ऋग्वेद में जो क्षेत्र में रहते थे आर्य लोग उसे सप्त सैंधव क्षेत्र कहते थे, सात नदियों वाला क्षेत्र कहते थे। लेकिन इस उत्तर वैदिक काल में आते आते इन वेदों से हमें ये जानकारी मिलती है कि आर्य लोगों ने जिन क्षेत्रों तक विजिट किया उस पूरे क्षेत्र को आर्यव्रत कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप नोट कर लीजिएगा। ऋग्वेद में जिस क्षेत्र में आर्य लोग रहते थे उसे सप्त सैंधव क्षेत्र कहा जा रहा है, लेकिन उत्तर वैदिक काल आते आते जो विस्तृत क्षेत्र हो गया इसे आर्यव्रत कहा गया है, इसे आर्यव्रत कहा गया है। अभी तक लोहे की खोज नहीं हुई थी, लोहे की खोज हुई है उत्तर वैदिक काल में। उत्तर वैदिक काल में लोहे की खोज हो गई है। मैंने बताया कुछ और क्षेत्रों में विजिट किया, जैसे कौशल, विदेह, ये सब आगे भी क्षेत्र आएंगे जब 16 महाजनपद आप पढ़ेंगे, इन क्षेत्रों का भी ज्ञान हुआ आर्य लोगों को। हिमालय की कुछ और चोटियों के बारे में इन्होंने जाना, जैसे त्रिककुद, क्रौंच, मैनाक, इन सब का उल्लेख भी इन वेदों में मिलता है हमें। अब वहां की सामाजिक स्थिति कैसी थी, आर्थिक स्थिति कैसी थी, राजनीतिक स्थिति कैसी थी, धार्मिक जीवन कैसा था, वो समझने का प्रयास करते हैं। पूर्व वैदिक काल में अगर आपने सारी चीज समझी हुई है तो ये भी याद करना बहुत आसान हो जाएगा आपको। देखिए, सामाजिक स्थिति की बात करते हैं, यहाँ भी सबसे छोटी इकाई परिवार ही है।
समाज की सबसे छोटी इकाई परिवार है, परिवार के मुखिया कौन होते थे? पिता होते थे। तो कह सकते हैं जैसे ऋग्वेद, ऋग्वैदिक काल पितृसत्तात्मक था, पुरुष प्रधान समाज था, वैसे ही ये समाज भी पितृसत्तात्मक ही है। संयुक्त परिवार की प्रथा यहाँ भी थी, लेकिन यहाँ पर जो वर्ण विभाजन था ना, वो जन्म मूलक अब हो गया। ये सबसे बड़ा परिवर्तन। इससे पहले जो वर्ण व्यवस्था, मतलब जो चार वर्ण थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये पहले कर्म मूलक थे, लेकिन उत्तर वैदिक काल आते आते इतनी कठोर ये वर्ण व्यवस्था हो गई कि ये जन्म मूलक हो गई। अब मतलब क्षत्रिय का बेटा क्षत्रिय होगा, वैश्य का बेटा वैश्य ही होगा, ब्राह्मण का बेटा ब्राह्मण ही कहलाएगा। लेकिन ऋग्वैदिक काल में ऐसा नहीं था। जो आप काम करेंगे उसी अनुसार आप उस वर्ण में शामिल कर लिए जाएंगे। अब पढ़ा रहे हैं, पूजा पाठ कर रहे हैं तो आप ब्राह्मण होंगे। अगर आपका बेटा लोगों की सेवा कर रहा है वो शूद्र हो जाएगा। ये व्यवस्था थी ऋग्वैदिक काल में। लेकिन उत्तर वैदिक काल में आते आते ये कठोर हो गई। अब ब्राह्मण का बेटा ब्राह्मण ही होगा, चाहे कोई भी वो काम करे। शूद्र का बेटा शूद्र ही होगा, चाहे कोई भी काम करे। और यहीं से शूद्र की स्थिति जो है वो गड़बड़ाना शुरू हो गई। शूद्रों को अपात्र, उनसे घृणा, उनका अपमान करना यहीं से शुरुआत हो जाती है। इसी कारण से तो उत्तर वैदिक काल के बाद कई सारे नए धर्मों ने उदय लिया। कई सारे यहीं के लोग थे, इसी समाज के लोग थे, इन्होंने ही अपना अलग-अलग धर्म बनाए। जैसे जैन धर्म, बौद्ध धर्म, ये तो अभी भी चलते हैं। ऐसे ही बहुत सारे धर्म का निर्माण हुआ, लेकिन कई खत्म हो गए और कई आज तक चलते आ रहे हैं। ये जो भी मैं चीज़ें बता रहा हूँ बच्चों, एग्जाम में 20-25 वर्षों में जो क्वेश्चन आए हुए हैं उन्हीं का थ्योरी रूप है। बहुत बेहतरीन class notes है, इस class notes को फॉलो करेंगे तो बाकी आप अन्य बच्चों से आगे ही रहेंगे एक कदम। ये आपको भी एहसास हो गया होगा, आपको बार-बार बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इन्हें पढ़ने के बाद कोई भी एग्जाम में क्वेश्चन आएगा अटेम्प्ट करेंगे, आप आसानी से कर पाएंगे, कॉन्फिडेंस महसूस करेंगे। अगर आप चाह रहे हैं, नए एस्पिरेंट है या तैयारी को अच्छा करना चाह रहे हैं, तो ये class notes ले लीजिए, वीडियो लेक्चर पढ़िए, class notes के माध्यम से रिवीजन कर लीजिए। बहुत अच्छा तरीका है जल्दी से जल्दी पढ़ने का। इसके class notes कहाँ मिल जाएंगे? SHRI education application पर इसके बच्चों class notes मिल जाएंगे। SHRI education या seven triple eight double seven four two four five पर आप कांटेक्ट करके इसके class notes पा सकते हैं।
आगे चलेंगे, देखिए स्त्रियों की दशा जो है ऋग वैदिक काल में तो बहुत अच्छी थी, यहाँ पे गिरावट आ गई, यहाँ पे गिरावट आ गई। किसी भी परिवार में अगर लड़की का जन्म होता था तो अच्छा नहीं माना जाता था, अभागा माना जाता था, ठीक है। जो स्त्रियों की दशा है वो उसमें गिरावट आ गई। अब पहले जितनी स्वतंत्र नहीं थी स्त्रियां, पुत्री के जन्म को ना अच्छा नहीं समझाता था, कृपण कहा गया है पुत्री को। और स्त्रियों की जो पिता के ऊपर संपत्ति का अधिकार था वो भी छीन लिया गया। इससे पहले ऋग वैदिक काल में पिता हैं, पिता के जितने भी बच्चे हैं, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, सबका बराबर अधिकार था संपत्ति पर। लेकिन यहाँ पर आते आते संपत्ति से अधिकार छीन लिया गया स्त्रियों का। कई बहुत प्रसिद्ध कोई विदुषी महिलाएं का जिक्र बाकी के तीन वेदों में मिलता है इस उत्तर वैदिक काल में। वो कौन कौन सी महिलाएं हैं? जैसे गार्गी, गंधर्व, गृहती, मैत्रेयी, देववती, काशकृत्सनी, ये सभी विदुषी महिलाएं। जैसे विद्वान मेल के लिए यूज होता है और स्त्रीलिंग में विदुषी महिला के लिए। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, ये नाम आप याद कर लीजिएगा, ठीक। उत्तर पूर्व वैदिक काल में भी कई नाम थे, वो भी आपको याद रखने हैं। लोपामुद्रा जैसे बहुत फेमस है, एग्जाम में पूछा गया है। देखिए यहाँ पर गोत्र व्यवस्था स्थापित हो गई। गोत्र व्यवस्था जो आज भी चलती है, गोत्र व्यवस्था स्थापित हो गई। यहाँ पर चार आश्रमों का विवरण मिलता है। चार आश्रम कौन सा है? मानव जीवन में शुरुआत का जो लगभग 25 वर्ष है ना, वो ब्रह्मचर्य है। उसके बाद गृहस्थ जीवन, अपना परिवार बसाना है, जो है पारिवारिक जीवन व्यतीत करना है। उसके बाद वानप्रस्थ, परिवार को छोड़कर लोगों की सेवा भाव के उद्देश्य से बाहर निकल जाना है। उसके बाद संन्यास। तो ये चार आश्रमों का विवरण इस उत्तर वैदिक काल में देखने को मिलता है। यहाँ के लोग चावल, नमक और मछली, हाथी और बाघ से भी परिचित हो गए थे। इससे पहले परिचित नहीं थे। वैदिक सभ्यता की मैं बात कर रहा हूं, हड़प्पा सभ्यता में तो थे। तो यहाँ के लोग अब चावल के बारे में भी जानने लग गए, नमक के बारे में भी, मछली के बारे में भी, हाथी के बारे में भी और बाघ के बारे में भी जानने लग गए थे। अब देखते समझते हैं राजनीतिक स्थिति उस समय क्या थी। अभी तक जो आप देख रहे हैं कि जो कबीला हुआ करता था, जिसे जन कहा जाता था, उसके जो राजा है वो सभी आपस में मिलकर बना देते थे किसी को, लेकिन उसका काम जो है था ना, वो लोगों की सेवा करना, जैसे गाँव में मुखिया होते थे वैसा था। कोई तानाशाह टाइप राजा नहीं था, कोई वंशानुगत पद नहीं था कि राजा का बेटा ही राजा बनेगा, लेकिन यहाँ पर हो गया। उत्तर वैदिक काल में क्या हो गया, राजा का जो पद है वो वंशानुगत हो गया और राजा अब पहले से ज्यादा कठोर हो गया, राजा पहले से ज्यादा कठोर हो गया। अब लोग राजा से डरने लग गए। अब पहले एक टैक्स हुआ करता था बलि, आपको एहसास हो गया होगा, मैंने इससे पहले वाले पढ़ाया आपको। बलि एक टैक्स होता था बलि, जिसका दिल करता है राजा को ये टैक्स दे, जिसका दिल करता है ना दे, जो सक्षम है दे, अदरवाइज ना दे। ये तो ऋग वैदिक काल की बात थी, लेकिन उत्तर वैदिक काल में कंपलसरी हो गया, टैक्स तो देना ही देना है, ठीक है। और यहाँ पे क्या हुआ बच्चों, उत्तर वैदिक काल आते आते जो कई कबीले थे ना, वो आपस में समझौता करके या किसी भी तरीके से आपस में मिल, मिलने लग गए। तो जो जन थे, अलग-अलग जन थे, कई जन आपस में मिलकर अब क्या बनने लग गए, जनपद बनने लग गए। जनपद, अब आगे ऐसा होगा कई जनपद आपस में मिलकर महाजनपद बनेंगे। तो इसी के बाद 16 महाजनपद आपको पढ़ने हैं। महाजनपद, 16 महाजनपदों का जिक्र, जिसमें मगध साम्राज्य बहुत ही फेमस होगा, ठीक। यहाँ पे देख रहे हैं आप दसराग युद्ध के बारे में तो आपने पढ़ा ही है। भरत कबीला और 10 राजाओं के बीच में युद्ध हुआ था, जिसमें भरत कबीला जीत गया था। रावी नदी, जिसे पुरुषिणी नदी कहते हैं, उस नदी के किनारे ये युद्ध हुआ था। इस युद्ध के बाद भरत कबीला और एक और कबीला था पुरु कबीला, इन दोनों में समझौता हो गया, इनका विलय हो गया और एक नया जनपद बन गया। क्योंकि ये जन, ये भी जन था, भरत जन था और ये भी पुरु जन था, कबीले को जन कहते थे। तो अब दोनों मिलकर क्या हो गए, अब दोनों मिलकर बच्चों पुरु जनपद हो गया, ठीक है। और इसी टाइम पीरियड पर उत्तर वैदिक काल में जो सबसे फेमस जनपद हुआ ना, वो पांचाल था, वो पांचाल था। ये पांचाल पहले कबीला हुआ करता था, लेकिन कई और छोटे-छोटे कबीलों को आपस में मिलाकर इसने अपने आप को जनपद बना लिया। ये सबसे फेमस जनपद था। अब इस काल में जो राजा के सहायक थे उन्हें क्या कहा जाता था, एग्जाम में पूछा हुआ है, रत्निन कहा जाता था। उत्तर वैदिक काल में जो राजा थे उनके सहायकों को क्या कहा जाता था, रत्निन कहा जाता था। राजा को और भी अलग-अलग नामों से पुकारा जाता था, सम्राट, एकराट, अधिराज, इन नामों से भी राजा को पुकारा जाता था। अब राजा का जो पद है ना वो बहुत बड़ा हो चुका था, तो राजा जब कोई बनता था तो यज्ञ होता था। इस यज्ञ को क्या कहा जाता था? तो राजसूय यज्ञ कहा जाता था। राजा का राज्याभिषेक जब होता था उस समय कौन सा यज्ञ करवाया जाता था? एग्जाम में पूछा हुआ है, तो राजसूय यज्ञ करवाया जाता था। अब यहाँ पर टैक्स देना मैंडेटरी कर दिया गया। पहले आपके ऊपर डिपेंड था कि अगर आप सक्षम है दीजिए, अदरवाइज मत दीजिए, लेकिन यहाँ पर मैंडेटरी कर दिया गया। अब ब्राह्मणों की जो स्थिति है यहाँ पर बहुत ऊंची हो गई, तो इसलिए ब्राह्मण कुछ भी कर दे उन्हें मृत्यु दंड नहीं मिल सकता था। ये आप समझने का प्रयास कीजिए। अब इसके बाद आर्थिक जीवन वहां पे क्या था, अब बताइए, याद अगर हो पूर्व वैदिक काल में या ऋग वैदिक काल में मानव का या आर्य लोगों का मुख्य पेशा क्या था? पशुपालन था, कृषि सेकेंडरी था, लेकिन यहाँ उल्टा हो गया, यहाँ कृषि मुख्य पेशा हो गया। यहाँ पे मुख्य पेशा क्या हो गया? कृषि हो गया, और पशुपालन सेकेंडरी हो गया। पशुपालन जो है वो सेकेंडरी हो गया। लोहे की खोज हो चुकी है, लोहे को श्याम अयस कहा गया है। लोहे के लिए किस शब्द का यूज किया गया है? श्याम अयस। और किस वेद में इसका जिक्र मिलता है? यजुर्वेद में इसका जिक्र मिलता है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू बहुत जरूरी है। धान सबसे प्रमुख फसल थी इस काल में, धान सबसे प्रमुख फसल थी। अब एक नोट आप याद कर लीजिएगा, नोट, एक नोट बनाकर आप लिख लीजिएगा। नोट क्या होगा लोहे के बारे में, कि लोहे के सबसे ज्यादा प्राचीनतम जो साक्ष्य है वो कहाँ से मिले हैं? तो अंतरजी खेड़ा स्थान से जो खुदाई हुई है उसमें लोहे के सबसे पुराने साक्ष्य मिले हैं। जो व्यापारी होते थे, उच्च कोटि के व्यापारी, अव्वल दर्जे के व्यापारी होते थे, उनके लिए कौन सा शब्द यूज किया गया है? श्रेष्ठिन। ये एग्जाम में पूछा हुआ है। तो कोई भी क्वेश्चन अगर दोबारा से एग्जाम में पूछा जाएगा तो आप आसानी से बता पाएंगे। देखिए, माप तोल के लिए अलग-अलग इकाइयों का यूज होता था, जैसे आज होता है लीटर, मिलीलीटर, ठीक है, और वजन नापना किलोग्राम, उस तरीके से कृष्णल, रत्तिका और गुंजा, ये तीनों की तीनों क्या है? मापने की इकाई है। इसमें से कौन सी इकाई मूलभूत है, फंडामेंटल है, एग्जाम में पूछा हुआ है, तो कृष्णल। जैसे मैं पूछूं स्पीड को मापते हैं, इसकी इकाई क्या है? मीटर प्रति सेकंड। एक्सेलरेशन को नापते हैं, उसकी इकाई क्या है? मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर।
अगर मैं पूछूं बल की इकाई क्या है? मीटर, किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर या न्यूटन, ऐसे बोल दिया जाता है, ठीक है। क्या ये इकाइयां फंडामेंटल है? नहीं। अगर मैं पूछूं लंबाई की इकाई क्या है? मीटर। वजन अगर नापना आपको, द्रव्यमान की इकाई क्या है? किलोग्राम। तो ये फंडामेंटल है, ये फंडामेंटल है। तो कई फंडामेंटल इकाइयों से मिलकर जो इकाई बनती है इसे व्युत्पन्न इकाई कहते हैं, डिराइव्ड यूनिट बोलते हैं। जैसे बल की यूनिट क्या है? ये डिराइव्ड यूनिट है, या कहा जाए इसको व्युत्पन्न यूनिट है। तो ये मीटर, किलोग्राम या सेकेंड, ये सब क्या है? ये फंडामेंटल यूनिट है। ऐसी यूनिट जो किसी दूसरी यूनिट पर डिपेंड ना हो वो फंडामेंटल यूनिट होती है। ऐसी क्वांटिटी, फिजिकल क्वांटिटी, ऐसी फिजिकल क्वांटिटी जो दूसरी फिजिकल क्वांटिटी पर डिपेंड ना हो, फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी कहते हैं। नहीं समझ में आ रहा कोई दिक्कत नहीं, जो साइंस के स्टूडेंट है वो उनके लिए बहुत आसान है, उनको समझाने की जरूरत भी नहीं है। और इस काल में लोगों को समुद्र का ज्ञान भी हो गया था। आपको बस याद रखना है कि कृष्णल मूलभूत इकाई थी और बाकी ये यूनिट का ज्ञान हो गया था, इस यूनिट का इस्तेमाल करता था मानव उस समय। समुद्र का ज्ञान कब हुआ? उत्तर वैदिक काल में आते आते हुआ, ठीक है। कई सिक्कों की भी चर्चा मिलती है यहाँ पे, सतमान और निष्क जैसे सिक्कों की भी चर्चा मिलती है। यहाँ पर बच्चों धूसर मृदभांड का जिक्र है, मतलब जो मिट्टी के बर्तन आग में पके हुए होते हैं जिन पर चित्रकारी होती है बहुत अव्वल दर्जे के, वो भी यहाँ पर, उसकी भी यहाँ विशेष जो है स्थिति थी, यहाँ पर बनाए जाते थे। अब बच्चों देखिए, एक साक्ष्य मिला है, 24 बैलों के द्वारा खींचे जाने का साक्ष्य मिला है। एक हल को 24 बैल खींच रहे हैं, 24 बैल के द्वारा खींचा जा रहा है एक हल को। ये साक्ष्य उत्तर वैदिक काल में मिले हैं, ठीक है, ये याद रखेंगे। और हल को क्या कहा जाता था? यजुर्वेद में हल को क्या कहा गया है? हल के लिए एक शब्द का प्रयोग किया गया है, सिर। एग्जाम में पूछा हुआ है, हल के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? सिर। अब धार्मिक जीवन की बात करते हैं। धार्मिक जीवन, यहाँ पे जो लोग पूजा पाठ कर रहे थे उनका मेन उद्देश्य क्या था? उनका मेन उद्देश्य भौतिक सुख की प्राप्ति था। जैसे आज का मानव है, ज़्यादातर लोग जो पूजा पाठ करते हैं वो यही डिमांड करते हैं कि भैया मेरे पास कार हो जाए, बंगला हो जाए, मतलब भौतिक सुख की प्राप्ति करते हैं, ऐसा सुख जो वो फील कर सके, ठीक है, मेरे पास पैसे आ जाएं, वही उद्देश्य यहाँ पे था। पूजा पाठ का जो मेन उद्देश्य था भौतिक सुख, कि मेरे पास जो मेरी फसल इस बार बहुत ज़्यादा उग जाए, मेरे पास गायों की संख्या अधिक हो जाए, ऐसे ही भगवान से वो पूजा करते थे। इंद्र भगवान ये पूर्व वैदिक काल में, ऋग वैदिक काल में बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध थे, सबसे प्रमुख देवता यही थे। लेकिन उत्तर वैदिक काल में सबसे प्रमुख जो देवता है वो प्रजापति हैं। प्रजापति देवता जो थे, देव थे, ये किसके प्रतीक थे? सृजन करने वाले, सृष्टि को बनाने वाले। ये इंद्र कौन से देव, किस चीज के देवता थे? युद्ध का नेतृत्व करने वाले। इस काल में दो और देवताओं का नाम आता है, रुद्र और विष्णु। रुद्र जो है वो पशुओं के देवता थे, विष्णु लोगों के पालन करता थे, ठीक है। देखिए बच्चों, इस काल में जो पूषण देवता है, पूषण देवता ये शूद्रों के देवता हो गए हैं, लेकिन यही देवता ऋग वैदिक काल में, पूषण जो देवता थे ऋग वैदिक काल में जानवरों के देवता थे, और यहाँ पर क्या हो गए, ये शूद्रों के देवता हैं, ठीक, याद रखिएगा। तो ये था इंपॉर्टेंट चीजें, और अगले वीडियो में हम जैन धर्म की बातें करेंगे, जैन धर्म के बारे में पढ़ेंगे। मैंने आपसे वादा किया है तो मैं कंप्लीट कोर्स करवा के ही छोड़ूंगा। आप लोग बहुत अच्छे अच्छे कमेंट कर रहे हैं, एक स्टूडेंट में देखा बोल रहे हैं कि आप कोर्स कंप्लीट नहीं करवाते, मैं करवाऊंगा, बस आपसे ये उम्मीद रखता हूँ वीडियो को आप एक बार लाइक कर दीजिए अगर अच्छा लगे, कमेंट जरूर अपनी कीजिएगा, कमेंट करने से मोटिवेशन मिलता है, शेयर करेंगे तो और भी मज़ा आ जाएगा, ठीक है। तो चैनल हमारा बहुत पुराना है, इसलिए पुराने चैनलों को रिकमेंडेशन में नहीं रखा जाता यूट्यूब की। ऐसा एल्गोरिथम है कि यूट्यूब नोटिफिकेशन बहुत कम भेजता है, ठीक है। तो आप ये यकीन मानिए, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता चाहे कितने भी स्टूडेंट पढ़ें, हम क्वालिटी से कम समझौता नहीं कर सकते। आपको जो class notes है SHRI education एप्लीकेशन पर मिल जाएंगे। SHRI education एप्लीकेशन पर बच्चों इसके class notes हैं, इसके क्या कंप्लीट जीएस के मैंने class notes प्रोवाइड करवा दिए हैं मात्र 499 में, मात्र 499 में कंप्लीट जीएस के class notes ले जाइए, या seven triple eight double seven four two four five पर भी कांटेक्ट करके आप नोट्स पा सकते हैं। तो चलिए बच्चों, मैं अलविदा चाहूँगा आपसे, अगले लेक्चर में आपसे मुलाकात करूँगा। नमस्कार।